एक समय की बात है, हार्मनी हिल्स नाम के एक सुरमय ग्रामेन गाउं में, मैक्स नाम का एक असाधारन कुट्टा और डेजी नाम का एक उतना ही उल्लेखनिय गधा रहता था। दोनों अभिन्न मित्र थे और उनके बंधन की चर्चा पूरे गाउं में थी। मैक्स करुणा से भरे हृदय वाला एक सुन्दर गोल्डन रिट्रीवर था, जबकि डेजी सबसे आकरशक आखों वाली एक सौमय और बुद्धिमान गधी थी। उनकी कहानी एक धूप भरी सुबह शुरू हुई जब मैक्स सिर्फ एक छोटा पिल्ला था। वह गाउं के किनारे लावारिस और अकेले रोता हुआ पाया गया। दयालू गाउं वाले उसे अपने साथ ले गए और उसकी देख भाल की लेकिन वह डेजी ही थी जिसने छोटे पिल्ले में सबसे अधिक रुची दिखाई। डेजी ने मैक्स के अकेलेपन को महसूस किया और उसकी अभिभावक देवदूत बनने का फैसला किया। उसक्षन से वे सबसे अच्छे दोस्त बन गए। एक साथ खेतों और घास के मैदानों की खोज करते थे, खेलते थे और हर दिन एक दूसरे से सीखते थे। मैक्स गाउ के इतिहास के बारे में डेजी के विशाल ग्यान और वहां से गुजरने वाले यात्रियों की कहानिया सुनकर प्राप्त ग्यान से आश्चर्यच्कित था। जब वह कहानिया सुनाती थी, तो वह उसके पास बैठता था। हर शब्द को आत्म साथ कर लिता था और उत्साह से अपनी पूछ हिलाता था। बदले में देजी ने मैक्स की असीम पूर्जा और चंचलता की प्रशन सा की। वह उसे तितलियों का पीछा करते और लाठिया लाते हुए देखती थी, और वह उसकी पिल्ले जैसी हरक्तों पर मन ही मन हनसती थी। जैसे जैसे समय बीदता गया, मैक्स और डेजी की प्रसिधी हार्मनी हिल्स से परेफैल गई। पडोसी गावों से आने वाले परियटकों ने अप्रत्याशित दोस्ती के बारे में सुना और एक कुत्ते और गधे के बीच के बंधन को देखने के लिए दूर-दूर तक यात्रा की। कुछ लोगों का तो यह भी मानना था कि वे प्रकृती का चमतकार देख रहे हैं। लेकिन ग्रामेन इलाकों में जीवन हमेशा सुखद नहीं था। एक गर्मियों में घूमी पर भयंकर सुखा पड़ा, जिससे ग्रामेनों को अपनी फसलों और जानवरों की चिंता होने लगी। कभी हरे भरे घास के मैदान सुखे, बंजर खेतों में बदल गए और नदिया लगभग सुख गई। गाओं की जल आपूर्ती कम हो गई और पूरे समुदाय को जीवित रहने के लिए कड़ी चुनोती का सामना करना पड़ा। इस कठिन समय के दौरान मैक्स और डेजी ने अपना असली रंग दिखाया। मैक्स अपनी गंध की गहरी समझ से भूमिगत जल स्रोतों का पता लगा लेता था, जिससे ग्रामीनों को छिपे हुए कुओं तक ले जाया जाता था। देजी ने अपनी ताकत से अपनी पीठ पर पानी के बैरल धोए, जिससे जानवरों और जरूरतमंद लोगों को आवश्यक जल्योजन प्रदान किया गया। उनके प्रयास व्यर्थ नहीं गए और वे गाव के नायक बन गए। जैसे जैसे मैक्स और डेजी ने साथ-साथ प्रतिकूल परिस्थितियों का सामना किया। उनके बीच का बंधन मजबूत होता गया और ग्रामीनों को एहसास हुआ कि उनके बीच साजह किया गया प्यार और दोस्ती किसी भी चुनोती पर काबू पाने की कुंजी है। जैसे जैसे मौसम बदला, अंतह सूखाक्त्म हो गया और हार्मनी हिस एक बार फिर एक सुन्दर संपन्न ग्रामीन इलाके में बदल गया। खेत रंग बिरंगे फूलों से खिल उठे और नदिया बिलकुल साफ पानी से बहने लगी। गाव ने अपने पुरुधार का जश्न मनाया और मैक्स और डेजी को एक विशेश समारोह में सम्मानित किया गया, जो उनकी बहादुरी और एक्ता का प्रमार था। उनके वीर्ता पूर्ण कारियों की चर्चा गाव के बाहर तक पहुँची और मैक्स और डेजी प्रसिध व्यक्ति बन गये। उन्हें पडोसी शहरों में आमंत्रित किया गया, जहां उन्होंने प्रेम, करुणा और द्रिड़ता का संदेश फैलाते हुए अपनी प्रेरक कहानी दूसरों के साथ साजा की। जब वे एक साथ यात्रा कर रहे थे, तो उन्हें कई जानवरों और जरूरत मंद लोगों का सामना करना पड़ा। मैक्स और डेजी कभी भी मदद के लिए हाथ, पंजा या खोर उधार देने से नहीं हिचकी चाते थे। उनकी असाधारन मित्रता ने दूसरों को अपने मतभेदों से परे देखने और उन अद्वितिय गुनों को अपनाने के लिए प्रेरित किया जो प्रत्येक व्यक्ति को विशेश बनाते हैं। साल बीटते गए और मैक्स और डेजी बड़े हो गए लेकिन उनकी आत्माएं हमेशा की तरह जीवन्त रही। उनकी दोस्ती प्रसिद्ध हो गई थी और वे अब गाउं के बुजुर्ब थे, युवा पीड़ी का मार्क दर्शन कर रहे थे और वर्षूं से अरजित ज्यान को साजा कर रहे थे। एक दुर्भाग्य पूर्ण दिन जब सूरज पहाड़ियों पर डूब रहा था, मैक्स और डेजी ने एक साथ अपनी अविश्वसनी यात्रा को याद करते हुए घास के मैदानों में आखिरी बार सैर की। वे अपने पसंदीदा ओग के पेड़ के नीचे बैठे, रात के आकाश में तारों को टिम्टिमाते हुए देख रहे थे। एक संतुष्ट मुसकान के साथ मैक्स ने अपना सिर डेजी के कंधे पर रख दिया और उसने धीरे से अपनी कोमल नाक से उसे थप्थ पाया। वे जानते थे कि उनका साथ बिताया समयक्त महोने वाला है, लेकिन वे आपस में साजा किये गए प्यार और अपने आसपास की दुनिया पर उनके प्रभाव के लिए आभारी थे। अगली सुबह ग्रामेन जागे और उन्होंने मैक्स और डेजी को अभी भी ओक के पेड़ के नीचे एक साथ पाया, लेकिन दोनों नींद में ही शांती से मर चुके थे। यह खबर तेजी से फैल गई और पूरे गाव ने उनके नुकसान पर शोक व्यक्त किया, जो खुशी और प्रेणा बे अपने जीवन में लाए थे, उसके लिए आभारी थे। मैक्स और डेजी की स्मृती का सम्मान करने के लिए हार्मनी हिल्स के केंदर में एक सुन्दर स्मारत बनाया गया था। पत्थर पर ये शब्द खुदे हुए थे, जीवन में अविभाजत, आत्मा में सदैव एक साथ। और इसलिए मैक्स असाधारन गोल्डन रिट्रीवर और डेजी उलेखनिय गधा की कहानी पीढियों तक जीवित रही। उनकी कहानी प्यार, दोस्ती और एक्ता की शक्ती का प्रतीक बन गई, जिसने सभी को याद दिलाया कि सबसे अप्रत्याशित कनेक्शन भी वास्तव में कुछ जादूई बना सकते।